नमस्कार डीवी नियूस में आपका स्फवागत है 12 रसी के ज्यानबापी परिसर इस्थित ब्यास जी के तहकाने में पूजा अलचना मामले में इलाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई पूरी हो गई हाला कि अदालत ने आज फैसला नहीं सुनाया है कोर्ट ने अपना फैसला रिजर्व कर लिया है बता दे हिंदू पक्ष की और से सुप्रीम कोर्ट के वरिस्ट अधिवक्ता सी एम वैदिनात ने बहस की वैदिनात ने तक्रीबन 40 मिनिट तक दलीले पेश की उन्होंने कहा कि ज्यानबापी के दाहिने हिस्से में तहखाना इस्तित है जहां पर हिंदू वर्ष 1993 तक पूजा कर रहे थे ओर्डर 40 रूल वन सीपीसी के तहत बारणसी कोर्ट ने जीएम को रिसीवर नियुक्त किया यहां फैसला किसी तरह से मुस्लिमों के अधिकारों को प्रभाबित नहीं करता है क्योंकि मुसल्मान कभी तहखाने में नवास नहीं पड़ता था हिंदू पक्ष के वकील ने कहा कि कोर्ट ने जब बारणसी डीएम को रिसीवर नियुक्त किया तो उन्होंने कोर्ट के आदेश का अनुपालन किया वैदिनात ने कहा कि बाराणसी जिला कोर्ट ने डीएम बाराणसी को रिसीवर नियुक्त किया और विदिबत पूजा के इजाज़त दी इसके बाद मुस्लिम पक्ष की और से सीनियर एड़ोकेट सायद फरमान एहमद नकवी ने बहत शिरू की नकवी ने कहा कि 151-122 CPC को हिंदू पक्ष ने सही ढंग से नहीं पेश किया उन्होंने दलील दी की डी-म को रिसीवर नियुक्त करना बास्तव में हितों में विरोधा बास पैदा करना है नकवी ने दलील दी की जिला जज़ के आदेश में बगी खामी है उन्हें अपने विवेक का प्रयोग करना चाहिए था ब्यास परिवार ने अपने पूजा के अधिकार को काशी विश्मिनाथ ट्रस्ट को ट्रांसफर कर दिया था तो उन्हें अरजी दाखिल करने का कोई हक नहीं था वही नकभी ने कहा कि DM पहले से ही काशी विश्मिनाथ ट्रस्ट के पदेन सदस्य हैं तो उन्हें ही रिसीवर कैसे न्योक्त किया जा सकता है हिंदू पक्ष को यह मानना चाहिए था कि DM ट्रस्टी बोर्ट का एक हिस्सा है जिला जज कुछ चीजों को सुविदा जनक बनाना चाहते थे इसे लिए उन्होंने ऐसा आदेश पारित किया था नकवी ने कहा कि किसी भी तहकाने को कोई उलेक दस्ताबेजों में नहीं है मैं प्रासंगिक दस्ताबेजों में किसी इस्थान पर इस्थित संपत्ती का समान्य विवरंट दिया गया है नकवी ने पंड़ेत चंदरनात व्यास के बसियत दस्ताबेश का हवाला तिया उटोंने कहा कि इस दस्ताबेश में कमपनी का कुछ विबरेंट दिया गया है लेकिन सब कुछ नहीं वहीं शेलेंद्र कुमार पाठक, जीतेंद्र कुमार पाठक और काशी विश्वनात ट्रस्ट द्वारा निश्पादित दस्ताबेश लगा रहे हैं